टूनी की शादी मदुरवन नाम का एक सुन्दर सा गाउ था उस गाउ में एक लाला चीरा और इसकी पतनी लाली चिरिया रहती थी उनकी एक ही बेटी थी उसका नाम था टूनी चिरिया टूनी चिरिया देखने में तो इतनी सुन्दर थी कि देखने वाले तो बस देखते ही रह जाते अपनी बेटी की सुन्दरता पर लाला चीरा और लाली चीरिया को बड़ा ही घमंड था उन दोनों को ऐसा लगता था कि उनकी टूनी चीरिया से ज्यादा सुन्दर इस दुनिया में कोई भी नहीं है एक दुन ऐसे ही लाला चीरा और लाली चीरिया बाते कर रहे थे लाली समय कितना जल्दी गुजर जाता है न हाँ वो तो है पर आप आज क्यों ऐसी बहकी बहकी बाते कर रहे हो देखो न हमारी टूनी इतनी इसी थी देखते देखते कितनी बड़ी हो गई हाँ, मेरी टूनी है ही इतनी सुन्दर और प्यारी कि कब बरी हुई पता ही नहीं चला हम, अब हमें टूनी के लिए अच्छा सा वर्ड धुनना होगा टूनी अब शादी की उम्र की हो गई है हाँ, पर हमारी टूनी की शादी हम किसी चीड़े से नहीं करेंगे कह देती हूँ, हां अरे एक चिडिया की शादी एक चिड़े सही तो होगी नहीं जी, मेरी टूनी सिर्फ चिडिया ही नहीं बलकि इस शृस्टी की सबसे सुन्दर जीव है सबसे खूब सूरत अप्रतीम उसकी बराबरी तो बस दुनिया के सबसे ताकतवर से होगी पर मैं सोच रहे हूँ कि संसार का सबसे ताकतवर वर कौन हो सकता है आपको कुछ पता है क्या मेरे खयाल से तो इस संसार का सबसे ताकतवर वर तो सूरज ही है तो चलो, हम हमारी टूनी का रिष्टा लेकर सूरज के पास जाते हैं ठीक है भागयवान, जैसी तुमारी मर्जी लाला चीरा और लाली चिरिया, अपनी बेटी टूनी चिरिया को लेकर सूरज के पास जाते है लाला चीरा सूरज से कहता है प्रणाम सूरज जी बोलो लाला और लाली, तुमारा स्वागत है जी सूरज जी, ये हमारी बेटी टूनी है जी सूरज जी, ये हमारी बेटी टूनी है जी, मुझे सब पता है, मैं उपर से सब देखता हूँ तो आपको ये भी पता होगा कि हम यहां क्यों आए हैं? जी हाँ, आप आपकी बेटी टूनी चिडिया का रिष्टा लेकर आए हैं, लेकिन आप बुरा ना माने, एक समस्या है क्या समस्या है? मैं इस रिष्टी का सबसे ताकतवर वर नहीं हूँ लेकिन आप से ताकतवर वर कौन हो सकता है? मुझसे जादा ताकतवर तो बादल है, जो मेरी किरणों को रोक सकता है तो आप अपनी टूनी को लेकर बादल के पास जाएं लाला चीडा और लाली चिडिया टूनी को लेकर बादल के पास गए और लाला चीरा बादल से बोला प्रणाम बादल जी मैं लाला हूँ और ये मेरी पत्नी लाली है और ये हमारी बेटी टूनी है आरे वा ये तुमारी बेटी तो बड़ी सुन्दर है हाँ बादल जी, इसलिए तो हम हमारी बेटी का विवा इस रिष्टी के सबसे ताकतवरवर से करना चाहते हैं हमें सूरजी से पता चला कि इस रिष्टी के सबसे ताकतवरवर तो आप ही है इसलिए हम दोनों हमारी प्यारी तूनी बिटिया का रिष्टा लेकर आए हैं आपके पास पर मैं इस रिष्टी का सबसे ताकतवर वर कैसे हो सकता हूँ क्यों नहीं हो सकते बादल जी नहीं मैं इस रिष्टी का सबसे ताकतवर वर नहीं हूँ हवा हवा है सबसे ताकतवर क्योंकि वो तो बड़ी असानी से मुझे यहां से वहां धकेल सकती है आप दोनों आपकी इस टूनी का रिष्टा लेकर हवा के पास जाएं ठीक है बादल जी हम चलते हैं लाला चीरा और लाली चिडिया अपनी बेटी टूनी चिडिया को लेकर हवा के पास जाते हैं लाला चीरा हवा से कहता है प्रणाम हवा जी बोलिये क्या काम है मुझसे हवा जी मैं लाला चिड़ा ये मेरी पतनी लाली चिड़िया और ये हमारी बेटी टूनी चिड़िया है बड़ी ही प्यारी और सुन्दर है आपके बेटी बताईए मैं आपकी कैसे साहता कर सकता हूँ जी वो हम हमारी टूनी का विवा ऐसे वर से करना चाते हैं जो इस रिष्टी का सब से ताकतवाला हो हमें बादल ने बताया है कि आप ही इस रिष्टी के सब से ताकतवर वर हो क्योंकि आप बादल को भी आसानी से इधर उधर ले जा सकते हो हाँ हवा जी हम इसलिए हमारी टूनी बिठिया का रिष्टा लेकर आए हैं आपके पास आप हमारी टूनी से विवा करेंगे ना हवा जी अरे लाला जी और लाली जी आपकी बेटी तो बड़ी ही सुन्दर है उसमें कोई भी कमी नहीं है लेकिन माफ कीजिए मैं भी इस रिष्टी का सबसे ताकतवर वर नहीं हो सकता हूँ क्या तो फिर आप ही बताईए अब हम कहा जाएं आखिर कौन है आपसे भी ज़्यादा ताकतवर वर दीवार है तो आप दोनों आपकी टूनी बिटिया का रिष्टा लेकर दीवार के पास जाएए ठीक है हवा जी धन्यवाद हम अभी इसी वक्त टूनी बिटिया को लेकर दीवार के पास जाते हैं लाला चीरा और लाली चिडिया अपनी सुंदर बेटी टूनी चिडिया को लेकर दीवार के पास जाते हैं लाला चीरा दीवार से कहता है नमस्ते दिवार जी नमस्ते कौन है आप और कहां से आये हैं दिवार जी मैं लाला चिड़ा और ये मेरी पतनी लाली चिड़िया है हम दोनों मधुर्बन गाउं से आये हैं ये हमारी बेटी टूनी चिड़िया है बड़ी ही खुबसूरत बेटी है आपकी बोलिए मेरे पास क्या काम है जी वो दिवार जी ये जो हमारी टूनी है न हम इसके विवा करने के लिए एक ऐसा वर ढून रहे हैं जो इस रिष्टी का सबसे ताकतवाला हो हम दोनों पहले सूरज के पास गए थे तो उन्होंने बोला उन्होंसे ताकतवाला बादल है और बादल बोले कि उन्होंसे ताकतवर वर तो हवा है फिर हम हमारी खुबसूरट टूनी को लेकर हवा के पास गए और हवा ने कहा कि उन्होंसे भी ताकतवर वर तो दिवार है जो सूरज की किर्णों से हमारी टूनी को बचा सकते हैं, बादल की बारिश से भी बचा सकते हैं, और हवा के तूफान से भी बचा सकते हैं, इसलिए अब तो हमें लगता है कि हमारी टूनी के लिए आप से अच्छावर हो ही नहीं सकता हाँ दिवार जी हमारी टूनी से आप ही विवा कर लेना जी जी आपकी इतनी संदर बेटी से कौन विवा नहीं करेगा मैं तो जरूर आपकी टूनी से शादी करता लेकिन क्या दिवार जी लेकिन मुझे लगता है कि मैं भी इस रिष्टी का सबसे ताकतवर वर नहीं हो सकता ये क्या कह रहे हो आप दिवार जी? कृपा करके आप ही बताइए कि हमारी टूनी बिटिया के लिए सबसे ताकतवर वर कौन है? मेरे खयाल से तो चूहा ही हो सकता है इस रिष्टी का सबसे ताकतवर वर मुझे तो लगता है कि आप अपनी टूनी को लेकर चूहे के पास ही जाएए क्योंकि मैं आपकी बेटी को सूरज की किरनों से बचा सकता हूँ बादल की बारिश से भी बचा सकता हूँ और तो और हवा से भी बचा सकता हूँ पर सच में मैं खुद को छोटे से चूहे से नहीं बचा सकता वो तो आसानी से मुझ में छेद करके मेरे आरपार हो जाता है तो क्रिपा करके आप अपनी टूनी को लेकर चूहे के पास ही जाएए जी दिवार जी आपका शुक्रिया हम अभी चूहे जी के पास जाते हैं लाला चीडा और लाली चिडिया अपनी बेटी को लेकर चूहे के पास जाते हैं और लाला चीडा चूहे से कहता है नमस्ते चूहे जी हाँ बोलिये मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूँ चूहा जी ये हमारी बेटी टूनी चड़िया है कितनी खुबसूरत है ना आपकी बेटी आप दोनों तो बड़े ही नसीब वाले हो जो इतनी खुबसूरत बेटी मिली है हाँ हाँ है भी हमारी बेटी अतनी खुबसूरत इसलिए तो हम उसकी शादी इस शुरिष्टी के सबसे ताकत वाले वर से करेंगे चूहा जी, क्या वो नसीब वाले वर आप बनोगे? मतलब? मतलब की, आप हमारी टूनी से विवा करेंगे? अभी अभी दिवार जी ने हमें कहा है कि शुरिष्टी का सबसे ताकत वर चूहा यानि कि आप है अच्छा, ये तो दिवार जी का बड़पन है लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि मैं शुरिष्टी का सबसे ताकत वर नहीं हो सकता हूँ हे भगवान आखिर कौन है इस श्रिष्टी का सबसे ताकतवाला वर आप ही बताईए चूहा जी जी मुझसे भी ताकतवार वर तो चिड़ा है अब आप ही ज़रा सोचे मैं दिवार में छेद कर सकता हूँ पर वो एक चिड़ा ही है जिसके पास तो पंक है जो दिवार में छेद करे बिना ही इस पार से उस पार जा सकता है जमीन पर भी चल सकता है और खुले आसमान में उड़ भी सकता है देखो मानना है तो मानो मेरा तो ये मश्वरा है कि आप अपनी टूनी के लिए कोई अच्छा सा चिड़ा देखें और उससे टूनी की शादी करवाएं चूहे की बातों से लाला चीरा और लाली चिड़िया की आग खुल गई और उन्होंने एक अच्छा सा चीरा देखकर अपनी लाडली टूनी का विवाह कर दिया